हेलो फ्रेंड्स अक्सर कहा जाता है कि अगर हम खुश रहते हैं तो सब कुछ हमें अच्छा लगता है बड़े बुज़गों से आपने सुना ही होगा कि बीटा क्या टेंशन लेते रहते हों हमेशा खुश रहा करो लेकिन काम की वज़े से पढ़ाई की वज़े से लाइफस्टैल की वज़े से टेंशन हो ही जाती है कई लोग उस टेंशन से बाहर भी निकलना चाहते हैं लेकिन फिर भी नहीं निकल पाते अगर आप भी खुश रहना चाहते हैं तो मैं आपके लिए कुछ आसान टिप्स लेकर आई हूँ मैं आपकी दोस्ताज आपको बताऊंगी कि कैसे आप अपने आपको खुश रख सकते हैं और अपने आपको डिप्रेशन से बाहर निकाल सकते हैं टिप नमबर वन सही आहार लें हाल ही में हुए एक शोल से पता चला है कि वे महिलाएं जो ब्रेकफस्ट के टाइम पर संतूलित आहार लेती हैं या फिर प्रोटीन से युद्ध भोजन करती हैं वो रात के समय कभी कभार ही फैट यूग चीज़े खाती हैं अंडे के अंदर प्रोटीन की मात्रा बहुत ही अच्छी होती है साथी साथ अंडे के योग के अंदर विटिमिन B12 होता है जो हमारे मूड को नियंतरत करने में काफी मदद करता है इसलिए आपको भी नाचते में अंडे का सेवन जरूर करना चाहिए नमबर टू है पसीना बहाएं शारीरिक परिश्रंग बहुत ही जरूरी है हमें खुश्रकनी के लिए इसलिए अगर आप मॉर्निंग बॉक या जोगिंग करते हैं तो यह आपके लिए काफी अच्छा रहेगा क्योंकि जोगिंग करने से हमारे शरी को तुरंत उर्जा मिलती है और वो उर्जा पूरा दिन काम करने में हमें बहुत सायता देती है अगर हम ज़्यादा काम करते हैं तो हमें बहुत से भी ज़्यादा तारीफे मिलती हैं इसकी वज़े से automatically हमारा मुझ अच्छा हो जाता है। प्रिक नमबर 3 धूप से बचें। जब भी आप धूप में जाएं तो संस्क्रीम का प्रयोग करें। संस्क्रीम या फिर संस्क्रीम लोशिन का प्रयोग करके ही धूप में निकलें। संस्क्रीम के अंगर SPF होता है। जो सूरज की UVA और UVB खिर्णों से हमारी स्क्रीम का प्रयोग करते हैं तो यह हमारी स्क्रीम को ड्राइब होने से और ऊठने से बचाता है। कैफीन से दूरी बनाए रखें कैफीन यानि की चाय और कॉफी इन से थोड़ा डिस्टेंस ही मेंटेन करें ओफिस हो या घर कई बार हमें ऐसा लगता है कि हम बहुत ही ज़्यादा भूके हैं लेकिन ऐसा होता नहीं है अकसर में हमें ज्यादा प्यास लगी होती है ऐसा करने पर आप ज्यादा से ज्यादा पानी पिए चाय और कॉफी का सेवन थोड़ा कम ही करें क्योंकि चाय और कॉफी का सेवन करने से हमारे शरीर को हानी मिलती है अगर आप ज्यादा तनाव में रहते हैं और आपको अपना मूड फ्रेश करने की जरूरत है तो आप शुगर यानी की चीली यूग ति चुइंगम का प्रयोग कर सकते हैं इसका मीठ हर टेस्ट हमारे मूड को रिफ्रेश करने के लिए बहुत अच्छा माना जाता है शोद में भी ये बाद सावित हो चुती है कि अगर आप तनाव ग्रस्थ हैं तो अगर आप मूँ में चुइंगम डालके उसे चवाना शुरू करते हैं तो धीरे धीरे आपका मूड भी अच्छा होना शुरू हो जाता है ये थे कुछ ऐसे उपाई जिनका उप्योग करके आप अपने मूड को फ्रेश रख सकते हैं और हमेशा खुश रह सकते हैं इन टिप्स को आजमाईए और अपने व्यूज को हमाय साथ शेर करिए मेरी ब्यूटी और हेलसे रिलेटिट वीडियोज को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक शेर और सब्सक्राइब कीजिए